चमेली देवी इंस्टिटूट में ये यंतरा वर्क्शॉप का आयोजन किया गया है। इस वर्क्शॉप में प्रदेश के पस्राज से ज्यादा इंजिनेरिंग कॉलेज के प्राचारे ने भाट लिया। प्रुप्ति जानकारी चमेली देवी इंस्टिटूट के ग्रुप डिरेक्टर डॉक्टर जॉय बेनरजी ने दी। उन्होंने बताया कि IT मुंबई से आये एक्सपर डॉक्टर ग्रशनिलान ने यह प्रोजेक्ट M.H.R.D. द्वारा अनुमोदित किया है। इस प्रोजेक्ट के तहट देश भर के इंजिनरिंग कॉलेज में रोबेटिक लैब लगाई जाना है। उन्होंने काई किस लैब के जरिये कॉलेज के स्टुडेंस रोबेटिक्स को करीब से जान पाएंगे और नए इनोवेशन भी कर सकेंगे। आने वाले समय में प्रदेश के विभिन इंजिनियर्स कोलेज की प्राचारे एवं प्राध्या पकुने भाग लिया। समहरों में संस्था के दीन डॉक्टर के एस जयराज भी उपस्थित थे। क्यास की अफड़ने विप्राध्या टी ईसदियर्स थे जए हैं आज जो दिन वर्खवक के लीए आएंगे। इसे जीर्न बेलन के टीन के लॉक्टर के लॉक्टर के लीए आएंगे।। जिसमीन बवीन बनाय। अबवाब इस भीक्त कारा थे। हम बंबेय आएट के साथ computer science engineering department यह आंतरा प्रोजेक्ट है under MHRT that is ministry of human resources and development यह ऐसा एक प्रोजेक्ट है जो जो classroom में higher technical education में जो teaching हो रहा है उसका learning जो हो रहा है students को और वो practicing के साथ जुर रहा है इसी हिसाब से जुर रहा है जो वो छोटे-छोटे modules रोबोस बना रहा है और वो रोबोस के पीछे बनाने का पीछे एक idea है आइडिया जेनेरेट करके उसको social cause में वेदर theme based product बना के वो display करते हैं, competitions में participate करते हैं and then awards लेके आते हैं इनके लिए पूरा जो तक्नीकी help हमें मिलता है Bombay IIT से, Bombay IIT का very experienced teachers, faculties ने हम लोग का faculties को, teachers को train करते हैं, इसको कहते है task-based training program, 12 weeks का training program चलते हैं और उसके बाद जब train हो जाता है, यह teachers and big बच्चे को fit training देके, रोबोस बनाने के लिए मदद करते हैं अरोबोस बनाके competition में जाते हैं, यह प्रक्रिया है, यहाँ पर आज जो हुआ है, आज अभी principles meet हुआ है तो इंदोर जे नामी नामी कोलेज में, नामी नामी कोलेज में सारी principles आया है, उनको सारी यह चीज एक्स्पें किया है जे ELSI initiative से, रोबोटिक लैब उन्होंने establish करना चाहिए सारी कॉलेज में हमारा कॉलेज में अलेड़ी initiative लिया है, जिसमें खर्चा पहले बहुत ज़्यादा होते थे, पांच लाग रुपया, अभी स्रिफ दो लाग रुपया में यह लैब सेट अप हो जाते है बच्चों को देखिए, बच्चों को बहुत फाइदा हो गया, काफी फाइदा होगा, बच्चे प्रोडाक्ट बनाएगा जो आपका सोसाइटी में लगेगा, जो होम अटोमेशन में है, अभी स्मार्ट डस्बिन किसी ने बना दिया, किसी ने कैसे फूट्स प्लग करता है किसी ने अग्रिकल्चर फर्मर को कैसे कितना पानी देना है, कितना खाद देना है, मिनिमम मिनिमम कोस्ट में, जिसमें हुमेन मैन पावर का ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगा, मेशिन आटोमेशन से कर सकते हैं, और एक ऐसा चीज है, जे बहुत सरी स्टार्ट अप इंड है, एफर्ट है, और मुद्धप्रदेश में इसको पॉपलराइज करना है, स्टूडेंट्स का अंदर, बच्चे के अंदर, और सारी कॉलेजेस को इसलिए हमने प्रिंसिपल्स को मिट कराया, बंबे आएटी से एक्सपार्ट आया, यह सब सी चलसत.